दोस्तों मैं राग अगवाल मैं एक बिस्स कोच हूँ और पब्लिक स्पिकिंग ट्रेनर हूँ और आज हम लोग बात करेंगे दुनिया के सबसे ज़्यादा बादी वाले देश चाइना की ये चाइना भार से इतना आगे कैसे निकलता जा रहा है क्या आप जानते हैं कि 978 में बारत और चाइना की GDP एक जैसी थी कैसे ये सिर्फ 40 सालों में दुनिया का सबसे बड़ा एक्स्पोर्डर बन गया कैसे इतनी जली दुनिया का सबसे 23 से बढ़ने वाला देश बन गया और रोक तो रहा ही नहीं है बड़े चले जा रहा है चाइना की प्रोग्रेस यू नही करती यानि कि चाइना में आदा से ज्यादा लोग जो कि किसी भी धर्म को विशास नहीं करते फollow नहीं करते क्योंकि चाइन एक toget कंट्री है वो यह सोचते हैं कि हम समसे किसे निकलेंगे वो अपना समय और पैसा धर्म के जगा पक्र्म पर लगाते हैं अपने आगे आने वा हमारी सरकारों ने awareness फ्लाने चुरू कर दी रिक्वेस्स करने चुरू कर दी बच्चे कम पैदा करो बच्चे कम पैदा करो जबकि चाइना ने एक बच्चे से ज्यादा बच्चे पैदा करने के बाली परिवार से सकती से नपटा तरह-तलह के जुर्माने लगाए हूं पर चाइना की 100% population advanced education तक पहुँशने वाली है बात में कमी नहीं है ना भरत वासियों में कमी है कमी है तो सरफ शिक्षा की चाइना आगे है तो सरफ education के कारण आगे है बढ़ेगा इंडिया तो बढ़ेगा इंडिया चाइना से अगे निकलेगा इंडिया आज दुनिया में शायद ही कोई ऐसी चीज होगी जो चाइना नव बनाता हो चाइना दूसरों की चीजों का टाप्ट करना जानता है चाइना देखता है कि दुनिया में सबसे ज़्यादा क्या बिक्तिमाली चीज़ है चाड़ तर देखता है और उसको बराना शुरूर करनेता है चाइना आज दुनिया की सबसे बड़ी पहली प्रेफरेंस बन चुका है चाइना को ग्लोबल फेक्टरी का जाने लगा है चाइना में गर्वर्मेंट, बिजनस्मेंट और नॉक्री पिशा के साथ में पार्टलिशिप में काम करती है चाइना में 1978 में 23 से FDII शुरू किया इससे वहाँ बहुत ज़्यादा फ्रेक्टिया लगने शुरू हो गई जाब बड़ी और चाइना की ग्रोथ सीदा होने शुरू हो गई इसके बाद चाइना ने एक्सपोर्ट करना शुरू किया मतलब बनाया चाइना में बेचा पूरी दुनिया में आप जानते हैं कि चाइना दुनिया की सबसे बड़ी दूसरी अर्थ बवस्ता बन चुका है इसने शुरू किया मास प्रड़क्शन और कोई भी चीज हो उसको सबसे पहले चाइना सीखता है सबसे पहले उसको चाइना बनाता है और सबसे दाज चाइना बेचता है क्या करता है? सीखता है, बनाता है और बेचता है दुनिया की 80% ACs चाइना बनाता है 70% smartphones भी चाइना बनाता है 60% shoes जो है वो भी चाइना बनाता है यहां तक की 74% solar cells भी चाइना बनाता है 60% cement चाइना बनाता है 50% coal cup production भी पूरी दुनिया का चाइना बनाता है 45% ships जो है वो भी चाइना बनाता है 50% steel चाइना बनाता है और इतना ही नहीं, अमेरिका के 90% flags भी चाइना बनाता है ज़रा सोच के देखो कि अमेरिका का flag और अमेरिका से ज़्यादा चाइना बनाता है Chinese कोई भी सौधा छोड़ते नहीं है और किसी भी सौधे में नुकसान नहीं उठाते हम भारतेयों को सीखना है सौधे करने के तरीके इनी तरीकों की बात हम करते हैं आपने business course benchmark for business में आप सोच रही होंगे चाइना केवल cheap product बनाता है आपको मैं बता दूँ कि दुनिया के 60% most luxurious branch चाइना में बनते हैं चाइना ये सब इसलिए कर सकता है क्योंकि उसके पास चेप labor नहीं skilled labor है चाइना में development का काम इतनी तेई से चल रहा है कि पिछले 10 सालों में चाइना की economic growth अमेरिका की economic growth से साथ गुना ज़ादा हो चुकी है अमेरिका ने जतना cement 100 सालों में इससे में चाइना में चल रहा है चाइना में average हर 5 दिन में एक 50 मंसे से ज़्यादा उंची skyscraper building बन जाती है ये average आ रही है उनकी उनका target है कि अगले 7 सालों में याने कि 1225 तक 40 billion square meter skyscraper building बनाने का याने कि इसका मतलब यह वहा कि 10 New York City बनाने की बात हो रही है उतले 7 सालों में कि आप जानते है कि दुनिया का सबसे बड़ा डैंज है वो भी चैना के पास है technology में ये लोग इतने ज़दा advance हो चुके हैं कि ये लोग जब 2008 में इनके आप Olympics हुए थे और स्टेडिम में एक मैच के दौरान में बादल आने वाले थे मैच बहुत मत्पून था मैच खराब हो सकता था इन लोग ने fighter plane से rocket launcher से anti aircraft gun से बादलों का रुख ही मूड दिया इतने advance है ये लोग आज electronics की दुनिया में पुरती घंटे की रफ़तार से चल सकती है और से मैं खुद चड़ा हूँ 2009 में याने की करीब 10 साल पहले आप रेस्टॉन में अगर अपने टेबल पर बैट करके अपने फोन से order करेंगे खाना आपको अपने आप मिल जाएगा टेबल तक पहुचता हो मिल जाएगा आपके एकाउंट से पैसे भी अपने आप कर जाएंगे आप डाइटिंग कर रहे हैं क्या और आपको अपने health को लेके बहुत आप conscious है इन्होंने ऐसी machine तक बना दी है जो खाने को देख करके बता देगी कि इसमें कितनी calories है और साथ में कितनी cost होगी सारी दुनिये में police dogs का इसमाल करती है crimes को रोकने के लिए ये लोग dogs के साथ में geese को भी फ्रिंट करते हैं geese और dogs के दोरों use करते है geese जो है वो dogs से ज़दा aggressive होती है dogs जमीन पर काम करता है geese हवा में उड़कर के attack करना जानता है future के बार में ये बहुत आगे तक की सोचते हैं कि अगर कभी किसी situation ऐसी आई जिसमे coded messages भेंगने हो और communication का सारा system खराब हो जाए इतना आगे की सोच रहे हैं कि ये कहते हैं कि परशान हों के जोट नहीं है इन्होंने technology के इतना advance के साथ साथ में अपने आप पिजन्स को भी messenger train की तरह शुरू कर दिया जैसे पहले की होता था जैसे पहले कभूतर चिटी ले करके जाते थे ना बिल्कुर वैसे ही कभूतरों को advance technology के साथ में coded message को ले जाने के लिए train कर रखा है कि बुरे से बुरा भी हुआ तो तब भी ये लोग बुरे से बुरे दिन के लिए भी तैयार है यही सब तो कारण हैं जिसके वज़ा से 1990 में इनका global output 3% था वो आज बर्ट के 25% तक पहुँच चुका है अच्छाब मज़े की बात देखे इतनी ज़्यादा अबाती होते होँ भी ये लोग के discipline को लेकर के अनुशासन को लेकर के बहुत जबर्दस सकते हैं ये लोग उधान लीजे आपने एक्जाम में चिटिंग की तो पकड़े जाने पर 7 साल की सदा होगी अगर आप बुडे पेरेंट्स को regular मिलने के लिए नहीं जाते हो तो आपको जेल के को सकती है किसी कपनी ने लोग के साथ में fraud किया तो उसे फासी तक की सदा हो सकती है मैं आपको बदा दू कि ये लोग कान के लिक इतने जबरता सकत है कि दुन्या की तीन गुना ज़्यादा फासियां इसी देश में होती है इकामिक ग्रोथ के साथ में चाइना इंडिविजियोल ग्रोथ पर भी काम कर रहा है चाइना के बजट का एक बहुत बड़ा अमाउंट इसकी रिसर्च और ड्वेलपेंट पर पूरा होता है पूरी दुनिया में research और development पर जितना खर्च होता है उसका one-fifth अके लिए चाइना करता है पिछले 25 सालों में चाइना ने 800 million यानि करीब 88 करोर से जादा लोगों को गरीबी से बाहर निकाला है इनका GDP growth हर साल 10% का है और literacy rate 23 से बढ़ रहा है कि 93.7 तक पहुंच चुका है 100% पहुंचने वाला है जो आपको मैंने पहले का था आपके जानकारी के लिए बता दूँ ये इंडिया की literacy rate से 49% से भी कहीं जादा है अगर कोई company चाइना में operate करना चाहती है तो उसको सबसे पहले अपने technology को चाइना के साथ में share करना पड़ेगा मतलब समझते हैं मतलब हमारे यहां काम भी करो और हमें सिखाओ भी हम भी करेंगे इन्होंने social network भी अपने खुद के बनाकर कर तियार कर लिया है Facebook, Twitter, Instagram, Google की जगा पर इनके अपने देश के बने हुए social network यह लोग इसमाल करते हैं आपने waterfall तो देखे होंगे पहड़ों के अंदर चाइना ने waterfall खुद बना दिया मतलब innovation of creativity का तो कोई हिसाब ही नहीं है दुनिया का सबसे बड़ा man-made waterfall बना दिया है इस चाइना ने त्यार कर देगा चाइना की e-commerce powerhouse अली बाबा ने पुरे stock market को जबरदस हिला के रख दिया था पहले entry में ही क्या आप जानते हैं banking system इतना strong है कि दुनिया के चार सबसे बड़े bank चाइना के हैं चाइना की 12 सबसे बड़ी company कोई industrialist नहीं चलाता वहां की सरकार चलाती है बिना ब्रेक लगाए आप कई कई किलमेट तक जा सकते हैं हमारे यहां पर सिर्फ दो six lane highways है एक यमना एक्सप्रेस वे डेली के साथ में और दूसरा है एहमदाबाद वदोदरा एक्सप्रेस वे शायद ही कोई ऐसी road होगी हमारे देश में जाबक गड़े ना दिखाए दे चाइना अपने देश के हर हिस्से को दूसरे से जोड़ चुका है अब वो अपने देश को पुरी दुनिया से जोड़ रहा है वन बेल्ट वन रोट का ये काम बहुत तेई से चाइना कर रहा है इससे चाइना पुरी दुनिया में अपने वेपार को फ्हला सकेगा बहुत आगे की सोचता है सोचनी की बात है 1978 था जब चाइना और इंडिया एक जासा था आज चाइना देखे कितना आगे बढ़ चुका है कितने आगे की सोच रहा है जब चाइना कर सकता है तो मैं पूछता हूँ हम लोग क्यों नहीं कर सकते है जैसे चाइना ने अपना वेपार पुरी दुनिया मे फिलाना है कैसे अपने टरन ओवर का 10 गुना, 20 गुना, 50 गुना, 100 गुना तक लेके जाना है साथ में आप हमारा पब्लिच्पिंग कोर्स भी कर सकते हैं इन कोर्स को जोइन करने के लिए आप उपर लिखे हुए निबर पे कॉल कीज़े अगर आपको ये वीडियो पसंद कीज़े और बेल आइकन को ज़रूर दबाएगा ताकि आपको हमारी आगे आने वाली वीडियो के अपडेट्स मिलते रहें और हम लोग मिलते हैं मेरी नेक्स वीडियो के अंदर बाबाई श्रवाखेर, बेसिंग या, गुद आइट